kisan andolan को लेकर यूपी के डिप्टी CM keshav prasad maurya ने क्या कुछ कहा है, चलिए सुनवाते हैं आपको।
किसान बिल को लेकर लगातार जो है विरोध प्रदर्शन हो रहा है और इस पूरे मुद्दे पर बात हमारे साथ हैं उप मुख्यमंत्री keshav prasad maurya जी। सर, लगातार जो है विरोध की बात चल रही है, धरना प्रदर्शन हो रहा है, समाजवादी पार्टी आ गई।
देखिए, किसानों के बीच में और केंद्र सरकार के बीच में लगातार संवाद चल रहा है और किसानों की आड़ में सियासी रोटी सेकने वाले वह सदा से ही किसानों के विरोधी, गरीबों के विरोधी, पिछड़ों के विरोधी, दलितों के विरोधी के रूप में उनका चेहरा पूरा देश जानता है। मैं यह मानता हूँ कि जब किसानों के साथ बातचीत चल रही है और किसानों ने बंद का ऐलान किया है तो ये राजनीतिक दल इसके अंदर क्यों कूदे? तो राजनीतिक दलों के कूदने से ही स्पष्ट है कि यह सारे लोग एक साजिश करके, एक षड्यंत्र करके और देश के किसानों की भलाई के लिए जो अच्छे काम हो रहे हैं, अगर किसानों के कोई सुझाव हैं उसको लेकर संवाद हो रहा है, तो कांग्रेस पार्टी की क्या ज़रूरत है, आम आदमी पार्टी की क्या ज़रूरत है, समाजवादी पार्टी की क्या ज़रूरत है? अरे कोई सुझाव तुम्हारा, तुम संसद में थे जब ये कानून बना था तो उस समय अपना पक्ष आपने रखा है और उसके बाद बहुमत से संसद ने इस कानून को बनाने का काम किया और संसद को ये अधिकार प्राप्त है। और उसी विषय को लेकर के आज किसानों को गुमराह करना, किसानों के हितों की रक्षा करने के लिए जो आज़ादी के बाद सबसे महत्वपूर्ण कदम उठाया गया उसमें बाधा डालने के लिए कोशिश करना, मुझे लगता है कि जनता इनको नकार चुकी है, आगे और नकारेगी।
लेकिन सर, जिस तरीके का आज लखनऊ के अंदर प्रदर्शन हुआ और अन्य जगह पर जिलों जिलों में जो है समाजवादी पार्टी ने इसका समर्थन करते हुए प्रदर्शन किया, कैसे देखते हैं आखिर लगातार किसान?
देखिए, समाजवादी पार्टी हो या कोई भाजपा विरोधी पार्टी हो, जो माननीय नरेंद्र मोदी जी के विरोध में देश के अंदर माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, वह सदा मुंह की खाए हैं। चाहे वह अगर मैं लोकसभा 2014 की कहूँ या गुजरात के लगातार 13 साल के उस कार्यकाल में उनके माननीय मोदी जी के नेतृत्व में सरकार की बात करूं, या मैं 2019 की बात करूं या 2017 के उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव की बात करूं, चारों तरफ इनको बार-बार जो देश की सबसे बड़ी अदालत, जिसे जनता की अदालत कहा जाता है, वो इनको नकार रही है। लेकिन ये अकारण जो मामला किसानों के और केंद्र सरकार के बीच का है, उसमें राजनीतिक दल उनकी आड़ लेकर के क्यों? अगर उनको मुद्दा उठाना है तो संसद में उठाएं, उनको कार्यक्रम करना है तो अपना कार्यक्रम करते। इस बीच में घुसने से चाहे वह आम आदमी पार्टी हो और चाहे वह तृणमूल कांग्रेस हो, चाहे जो भी भाजपा विरोधी राजनीतिक दल हैं, चाहे वह कोई भी दल हो, मैं यह मानता हूं कि वह केवल सियासी रोटने रोटी सेकने की कोशिश कर रहे हैं और किसान ही उनको ठीक से समझा देगा।
धन्यवाद। तो ये थे keshav prasad maurya, जिन्होंने साफ तौर पर बोला कि किसान की आड़ में जो है पूरा विपक्ष अपनी जो है राजनीतिक रोटी सेकने में लगा हुआ है, लेकिन आने वाले समय में किसान जो है फिर से एक बार इनको मात देगा। कैमरा अमरीश के साथ रामनुज भट्ट, जनतंत्र टीवी, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.